कोई भी एप्लीकेशन अगर आप डाउनलोड करते हैं ना तो उसे प्ले स्टोर से कीजिएगा। कुछ एप्लीकेशन आपको गूगल क्रोम पे मिल जाते हैं। अब जाएँगे उस पर हैकिंग वुकिंग का तो नया व्यवस्था नहीं ना है, नहीं तो पता चलेगा अलाउ अलाउ करके देख लेंगे कि आपका कोई भी एप्लीकेशन अगर आप डाउनलोड करते हैं ना तो उसे प्ले स्टोर से कीजिएगा। जब हम लोग प्ले स्टोर अपना एप्लीकेशन बना लेते हैं ना तो पहले उसको, उसका फ़ाइल भेजते हैं गूगल के पास। तो गूगल पे अपलोड कर देते हैं ना तो आपको दिखता ही नहीं है। फिर गूगल अपने इंजीनियरों को बुलाता है, कहता है, देखो तो कोनो हैकिंग वुकिंग का तो नया व्यवस्था नहीं ना है। नहीं तो पता चलेगा अलाउ अलाउ करके देख लेंगे कि आपका ओटीपी भी देख लेंगे, गैलरी भी देख लेंगे, कॉन्टेक्ट भी देख लेंगे देख लेंगे। तो वो रिव्यू करेगा कौन? गूगल। पंद्रह दिन तक रिव्यू करता है। पंद्रह दिन बाद वो अगर उसको कहे, वो कहेगा कि इसका फ़ोटो का है तुम देखना चाहता है गैलरी में, हटाओ इसको, तो आपको हटाना पड़ेगा यहाँ पे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आप जैसे ना आप पेमेंट करते हैं तो आप अपना अकाउंट नंबर डालते हैं, अकाउंट नंबर डालते हैं ना, आ, उसका सीवीवी नंबर सारा चीज़ डालते हैं, इवन किस मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया वो, वो भी डालते हैं। तो अगर हम लोग कहेंगे गूगल से तो कह देगा कि ये आप इसको सेव नहीं कर सकते हैं। तो आप क्या अकाउंट नंबर डालें, क्या डालें, वो रैम पे मतलब सेव नहीं कर सकते हम लोग। आप जैसे डालें वो उसमें मेमोरी नहीं लगा सकते हैं। तो लेकिन अगर आप कई ऐसे एप्लीकेशन हैं जिसको गवर्नमेंट ने बैन किया हुआ है, गवर्नमेंट उस पर रूल रेगुलेशन नहीं रखी है, तो कुछ एप्लीकेशन आपको गूगल क्रोम पे मिल जाते हैं। अब जाएँगे उस पर और कहीं उल्टा सीधा कुछ हो गया तो चिल्लाएँगे हमरा चल गया, जाइए होशियार बन रहे थे वो कुछ। जबकि प्ले स्टोर का ना अपना रूल रेगुलेशन होता है, पंद्रह दिन तक रिव्यू देता है, उसके बाद रिव्यू के बाद भी हम लोग को मेल करता है ये ये चीज हटा दो, क्योंकि उसके वो देखेगा कि किस कंट्री से आया है, फिर उस कंट्री के लॉयर से वो उसके पास भेजेगा कि देखिए इसमें कुछ जो जो परमिशन मांग रहा है या जो जो चीज वो लीगल है या नहीं है। पता चला सेव करने के लिए मांग दे आदमी, तब तो हो गया आपका सबका पेमेंट सेव हो जाएगा, किसी का सेव नहीं हो सकता। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है यहाँ पे? तो सारे रूल रेगुलेशन वो भेजते रहता है यहाँ पे। ओटीपी कैसे जाएगा, क्या जाएगा यहाँ पे, आपका पर्सनल डेटा कहाँ सेव रहेगा, हम शेयर नहीं कर सकते हैं, ये सारी चीजें होता है। आपका डेटा को सुरक्षित करने का एक दिन का कॉस्ट अस्सी हजार है। एक करोड़ लोगों का डेटा है, एक करोड़ पर डे का कॉस्टिंग आता है। सोचिए रेगुलेशन कितना टफ है उसका, इतना महँगा आ जाता है सर्वर। अब समझ में आया गूगला इतना अमीर कैसे हो गया। <laughs> अच्छा हम लोग को तो छोड़िए, जरा सोचिए जो जोमेटो स्विगी पे ऑर्डर करते होंगे लोग, उनका तो एड्रेस एड्रेस सब रहता है, नहीं समझ आया? तो काफी चीजें हो जाती हैं जो प्ले स्टोर अपनी रेगुलेशन रूल रेगुलेशन को क्या करता है, हार्ड कर देता है।